भागलपुर पुलीस लगातार मादक पदार्थों और सराप तसकरी के खिलाप अपने अभियान को तेजी से चला रही है मंगलवार को बाइपास पुलीस को वैजानी गाउं में सराप तसकरी की गुप्त सूच न मिली इस पर कारवाई करते हुए बाइपास थाना ध्यक्च परभात कुमार सर्मा के नेतरित में पुलीस टीम ने गाउं के पांडे टोला छेतर में कई घरों में छापे मारी की हाला कि तालासी के दोरान पुलीस को घरों से सराप की एक भी बोतल नहीं मिली इसके बाद पुलीस ने घर के बाहर खड़ी एक बाइक को जब्त किया है साथ ही वहां मौझूद लोगों से बाइक के संबंध में पूछताच भी की पुलीस को संदे है कि इसी बाइक का इस्तमाल सराप तसकरी में किया जा रहा था वहीं बाइक को जब्त कर पुलीस थाने ले आई और मामली की जाच जारी है भागलपूर से 60 सब और रेलवे स्टेशन का आधुन की करन किया जा रहा है जिसे सिल्क के धागों की थीम पर बनाया जाएगा इस पर योजना के निरक्षन के लिए मालदा डिवीजन के असिस्टेंट इंजिनियर रनवीर सिंग भागलपूर पहुंचे उन्होंने अमरिद भारत योजना के तहत स्टेशन के माडलिंग कारी का निरिक्षन किया और बताया कि फेज 1 का काम लगभग पूरा हो चुका है फेज 2 में स्टेशन को सिल्क के धागों की थीम पर सजाया जाएगा इस निरिक्षन के दवरान रिल्बे विभाग के कई आधिकारी और करमचारी भी मौजूद थे इसमें आप देख पा रहे हैं कि सिल्क फ्लोरी नहीं वाल के कलर के साथ साथ में बहुत ही अच्छी अच्छी पेंटिक्स यूज़ की गई है यह जो पेंटिक्स यूज़ की गई है यह पेंटिक्स यहां के लोकल जो आर्ट एंड कल्चर है उन सब को ध्यां में रखने हुए साथे पेंटिक्स यहां पर दिपलप की जाएंगी और लगाएंगी इस पेंटिंग के लिए पूरी एक तीम लगी हुई है कि जिस जगह पे जो लोकल आर्ट एंड कल्चर है यहां की जो famous जो भी architectural significance के जो भी structure है उनको भी हम painting करके और उनको यहां पर लगा तो इस पे भी हम meticulously पूरी तरह से ध्यान दे तो हम सिर्फ आपको station नहीं बना रहे हैं बलकि यह जगह के culture को live करने के लिए उसमें जान डालने के लिए जो भी चीजें हमें करनी है पूरी तरह से हमनों जी जान सीस में लगया हूँ रेलवे की बहुत सारी टीज एक साथ काम कर रही है जिसमें गती सकती भी ओवराल सारी चीजों को monitor करती है हमारी division में जो टीम है इसका execution करती है और इसके बाद में हमारी एक टीम है गती सकती unit की जो architecture से related इन सारी चीजों का सारी चीज रेलवे station का सौंधिकरन किया जा रहा है जिसकी लागत 24 कडोड 22 लाक रुपे है रेलवे विभाक के senior DME जमालपुर के अधिकारी के के दास ने प्रेस कौन फ्रेंस के माध्यम से इस जानकारी को साजा किया उन्होंने बताया कि फेज बन का काम लगबग पूरा हो चुका है और फेज टू के तहट station को अचगैबिनाद धाम की थीम पर सजाया जाएगा इस्टेशन के सौंधिकरन में यात्रियों खास कर कामरियों की सुविधाओं का विसेज़ ध्यान रखा गया है परियोजना के तहट station में पांच लिप्ट्स भी लगाई जाएगी भागलपुर में बच्चों, युबाओं और युबतियों को अपनी परतिभा दिखाने के लिए अब कई बाहर जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि अंग परतिभा खोज सीजन फोर का आयोजन होने जा रहा है इस कारिक्रम का ओडिशन 25-26 और 27 अक्टूबर को आयोजित किया जाएगा जबकि फाइनल मुकावला 17 नवंबर को टाउन हौल में होगा बागलपूर के जावेद हवीब सालून में आयोजित प्रेसवारता में कारिक्रम की जानकारी दी गई इसमें डांसिंग, पैंटिंग, सिंगिंग और मौडलिंग जैसी परतियोगिताएं होंगी आडिसन में 72 प्रदरसन करने वाले प्रतिभागियों को फाइनल मुकावले के दौरान टाउन हौल के मंच पर प्रदरसन का मौका मिलेगा आडिसन कारिक्रम VIP डांस इस्टूडियो में आयोजित होगा और इसके लिए रजिस्टेशन सुरू हो गया है एक चुक लोग जावेद हवीब सैलून में सुलक के साथ रजिस्टेशन फॉर्म प्राप्त कर सकते हैं जावेद हवीब सैलून की संचाली का सुधा पांडे ने बताया कि इस तरह के कारिक्रम से भागलपूर के परतिभासाली लोगों को अपने घर में ही मैडल जीतने का अबसर मिलेगा प्रियस्वारता में अधिवक्ता पंकच कुमार लकी और जावेद हवी मुम्मई ब्रांच के एमडी अरविंद कुमार सैथ कई लोग मौजूद थे पहला चीज की जदी कोई प्रेटफॉर्म मिल रहा है उनको तो वो ज्वैन करें और हमारे यहां भी फॉर्म रखा हुआ है उनका और भी एक तो जगह भागलपूर में है हमारे जावेद हवी प्रो में कचरी चौप पर आ के ले और उनके लिए मैं हमेशा करते हूं यह और मैं चाहूंगी कि वो बच्चे आगे आएं और बीना जीजग के वो अपना वो करें स्टेज पे अपना उनको मिला है मंच तो वो आके बे जीजग वो डांस करें और उनका उससे क्या होगा और उसमें जावेद हभी प्रो जो है उनको पूरा सपोर्ट करेगा और जहां तो मैं यही माबाप से बोलूँगी पैरेंट से बोलूँगी कि वो अपने बच्चों को आगे बढ़ाएं जो इंट्रेस्टेड हैं इसमें उनको डांस क्लास में भी भेजें और उसके बाद थोड़ा सा प्रैक्टिस घर में करवाएं और एक प्लेटफॉर्म जो उनको मि चितर के बाइपास पूल के समीप हुई है मिरतक की पाचान कुतुम गंज वाड संख्याएं क्यावन निवासी निरंजन चौदरी के पुत्र मयंग कुमार के रूप में हुई है हाथसे में गंभीर रूप से घायल यूबक को इलाज के लिए जवाहरलाल नहरू मेडिकल में भरती कराया गिया है वही गटना के बाद मौके पर पहुंची पुलीस बाइप को जब्त कर लिया और गायल यूबक को इलाज के लिए माया गंज स्पताल भेज दिया परतक से दर्सियों के अनुसार तेजर अपतार बाइप सवार भागलपूर से सुल्तान गंज की ओर जा रहा था जब वह बाइपास सडक पार कर रहे एक जानवर से टकरा गया टकर के बाद बाइक सवार यूबक करीब पच्चास मीटर तक घसीता गया और खून ज्यादा बह जाने के कारण उसकी मौके पर ही माउत हो गई हाथसे के बाद मैंग कुमार के परी जन माया गंज असपताल पहुंचे जहां उनका रो रोकर बुरा हाल है फिलाल पुलीस ने मामली की चांट सुरू कर दी है क्या लजमी था इन? यह कितना आजमी था? यह दौ आजमी था एक यह मैं के यादब था यह मैं चांट सुरू कर दो इसको? क्या नामाइज आपका? मेरा नाम दॉत आजिव चांटी आपको नुए जचा हुए जशेरे चचा घर कहा परता है घर कुतू कर? बागलपूर जिली के अमरपूर संभुगन्ज मुख्यपत पर रामपूर मोड के समीप मंगलबार सुबह हुए एक सड़क हाथसे में बाइक शालक की घटना स्थल परी मौत हो गई मिरतक की पाचान बदकुंडी गाउन निवासी ससीकांत ठाकुर के पुत्र अंकित कुमार के रूप में हुई है परतक्च दर्सियों के नुसार अंकित तेजरपतार में बाइक चला रहा था और नियंतरन खोकर एक दीवार से टकरा गिया जिस से उसकी मौके पर ही माउध हो वहीं गटना की सूचना मिलते ही अस्थानिया लोगों ने मिरतक के परिजनों को जानकारी दी जिसके बाद परिजन तुरंत गटना अस्थल पर पहुँचे और उनकी हालत देखकर कोहरा मज़िया अमरपुरताना पुलीस भी मौके पर पहुँची और सब का पंचनामा कर पोश्ट माटम के लिए बांका भेज दिया इस दरदना घटना से परिवार सोक में डूबा हुआ है और मिरतक के चाचा दिवाकर ठाकूर ने घटना के बारे में जानकारी देते हुए रिज़ोग व्यक्त किया दिवाकर ठाकूर अच्छा रुहिनी अपना क्या चले बाती जा की नाम चले अंकीत कुमार ठाकूर अहां सा बेरेली कहां से इतब भतकुंडी से चलो अचले डूटी पकड़े वास्ते हैं ये पेट्रोल पंप के ड्राइवरी कर जे गारी चला चलाए चले सी अंजी पेट करीब 10-11 दोनों बचा का बाइक पर पैठाए का एक तो बचा का एक रोक्तर गोदीम रहे चे एक तो बचा कर लेका कलकी चला भूमाय देचे हो गमों भूमाय का है वहाद हमेशनी तो नॉर्मली जिंद्गी में लगी के लिए नहीं पता चलाए फिनु देखा जिए वारी नहीं रहे तो हमेशनी खोजे ले लिया है कली कहीं कुछ हो लाइए तर पेट्रोलिंग पार्टी चले जठोरों के पास नहीं पुलवा पर पूछा लिए को एक सिजेट पर लाँ चिलना कुछ हो लोगी कि आपनों जानता पोसीज कर लिखल कर नहीं अभी तो कुछ नहीं ह पास आजाई है क्या भाई चले ने दू भाई ही कि नाम चले गवतम कुमार ठाकूर और आरो ईजे होले अंकीत कुमार